हेलो गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपको mix workout बताऊंगा। अगर आप पहले दिन जिम जा रहे हो तो जाते ही एक्सरसाइज ना करें, पहले कुछ वार्म अप करें। जैसे कि आप देख सकते हो, अपने शोल्डर के हाथ आप ऐसे खोल सकते हैं ताकि आपके इंजरी होने का डर ना हो। आप स्किपिंग भी कर सकते हो, साथ में आप रनिंग भी कर सकते हो। आपको बस वार्म अप करना है ताकि अच्छे से आपकी बॉडी स्ट्रेच हो और कोई इंजरी होने का दर्द ना हो। उसमें आप कुछ भी कर सकते हो, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो। ये दूसरा हमारा गाइस कार्डियो हो जाएगा, जिसमें आप रनिंग, साइकिलिंग कुछ भी कर सकते हो, जिससे क्या है आपका लोअर बॉडी पार्ट बहुत अच्छे से एक्टिव रहेगा और साथ में कोई इंजरी होने का डर भी नहीं रहेगा। क्योंकि अक्सर देखा जाता है लोग लोअर बॉडी पार्ट अपना ट्रेन नहीं करते हैं, जिसके कारण उनके लेग्स में और थाई में इंजरी हो जाता है। तो आप समय पहले रनिंग और साइकिलिंग कर सकते हो, जिससे आपका लो, लोअर बॉडी पार्ट बहुत अच्छे से एक्टिव रहेगा। ये हमारा सेकंड। अब चलते हैं थर्ड की तरफ। अब हम प्रॉपर एक्सरसाइज पर आ जाते हैं। तो पहले हमें पुलअप्स करने हैं। पुलअप्स में आपको होल्ड करके रखना है ताकि आपकी बैक अच्छे से स्ट्रेच हो और साथ में कोई इंजरी भी ना हो। जब आप अपने बैक को होल्ड करके रखोगे उसके बाद आपको अपने सिंपल पुलअप्स लगाने हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो ये, वो भी आपको पुलअप्स स्लो में लगाने ताकि आपकी बैक अच्छे से ट्रेन हो और साथ में बैक अच्छे से एक्टिव रहे। इससे क्या आपके इंजरी भी नहीं होगी बैक पे और आप अच्छे से पुलअप्स भी कर पाओगे। गाइज़ अब हम कुछ अपने शोल्डर पे भी काम करते हैं। शोल्डर के लिए हमें पहले अपने साइड रेजेस ट्रेन करने हैं। साइड रेजेस के लिए आप जैसे देख सकते हो, अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग लाइट वेट लेने के बाद आपको स्लो में परफॉर्म करना है, जैसे ये कोई जल्दीबाजी नहीं करनी है। जब आप साइड रेजेस कर लोगे तो आपको फ्रंट रेजेस करना है। हमारे शोल्डर का फ्रंट पार्ट बहुत बोल्ड विजिबल होता है, इसीलिए आपको ये बहुत अच्छे से परफॉर्म करनी है और साथ में पूरा ऊपर तक ले आना है और रेपिटेशन इसके ज़्यादा रखने हैं और आपको वेट अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग लेना है। बारह से पंद्रह रेप्स रखने इसके ज़्यादा। अब थोड़ा बाइसेप पे भी काम कर लेते हैं। तो बाइसेप के लिए आपको डंबल कर्ल करना है, सिंपल सी एक्सरसाइज है। डंबल कर्ल करते समय बस आपको बस एक चीज़ ध्यान में रखनी है, जो इसकी जो फॉर्म है वो आपको बहुत अच्छे से करनी है, क्योंकि बहुत लोग क्या गलती करते हैं, ईगो लिफ्टिंग के चक्कर में हैवी वेट लेके फॉर्म गलत कर देते हैं। आपको ये गलती नहीं करनी है, फॉर्म सही करने के लिए आपको लाइट वेट से करना पड़ेगा। वैसे भी हमारा फर्स्ट डे है अभी जिम में, तो आपको लाइट वेट से ही एक्सरसाइज करनी है सारी। तो आप अपनी स्ट्रेंथ का अकॉर्डिंग लाइट वेट लेके डंबल कर्ल करिए। उसके बाद आप हैमर कर्ल करिए। हैमर कर्ल करने से क्या आपके जो ओवरऑल जो आर्म है बहुत अच्छे से ट्रेन होगा, जैसे आप देख सकते हो ये। तो आप हैमर कर्ल कर सकते हैं पंद्रह से बीस रेपिटेशन। हैमर कर्ल भी आपको गाइज लाइट वेट के साथ ही करना है, इतना आप स्ट्रेंथ का अकॉर्डिंग कर सकते हो। कोई ईगो लिफ्टिंग नहीं करनी, जैसे मैं आपको अभी तक बताता आ रहा हूँ। कोई हैवी वेट नहीं लेना, लाइट वेट के साथ ये चीज़।
तो गाइस अब हम अपने कुछ बैक को भी ट्रेन कर लेते हैं। और बैक को ट्रेन करने के लिए सिंपल सी एक्सरसाइज है ये। अगर गाइस आपके जिम में भी ये मशीन है तो आप रेगुलर इसे एक्सरसाइज को करिए, इससे क्या आपकी बैक बहुत अच्छे से ट्रेन होगी और साथ में शेप भी अच्छी आएगी। और गाइस एक चीज़ और, आप लोग हैवी वेट ना लें, फर्स्ट डे है जिम का भी, तो लाइट वेट के साथ करिए जितना हो सके, रेपिटेशन ज़्यादा रखिए और लाइट वेट रखिए अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग, कोई ईगो लिफ्टिंग नहीं करनी है, ठीक है। और साथ में गाइस एक चीज़ और ध्यान रखनी है, फॉर्म आपको सही रखनी है। जैसे आप देख सकते हो ये आपको जब पीछे लाओगे रोड तो आपको अपने पीठ को पीछे ले आनी है पूरी बैक को और अच्छे से क्विज करनी है। तो गाइस जब आप अपनी बैक ट्रेन कर लेंगे तो अब हम कुछ अपनी चेस्ट को भी ट्रेन कर लेते हैं। चेस्ट के लिए one of the best exercise है बटरफ्लाई। अगर गाइस आपके जिम में भी बटरफ्लाई है तो आप गाइस रेगुलर करिए बटरफ्लाई, इससे क्या आपकी चेस्ट बहुत अच्छे से पंप भी होगी और साथ में बहुत अच्छे से स्ट्रेच होती है, ऐसे आप देख सकते हो ये। तो इसके भी आपको बारह से पंद्रह रेपिटेशन रखने हैं। और गाइस इसे भी आपको लाइट वेट के साथ करना है अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग, कोई हैवी लिफ्टिंग नहीं करनी है, ईगो लिफ्टिंग मत करना, जैसा मैं बताता आ रहा हूँ। लाइट वेट के साथ करिए, मैं गारंटी देता हूँ आपके चेस्ट में भी बहुत अच्छा पंप आएगा। हम बैक अपनी वापस ट्रेन करेंगे। बैक को ट्रेन करने के लिए हमें डेड लिफ्ट करना है। Dead lift one of the best exercise है आपकी बैक को ट्रेन करने के लिए और साथ में आपकी स्ट्रेंथ को दिखाने के लिए। तो गाइस बैक के लिए आप डेड लिफ्ट कर सकते हैं। डेड लिफ्ट में आपको अपनी जो बैक है आपको स्ट्रेट रखनी है और स्ट्रेट रखने के बाद स्लो में नीचे लाना है, स्लो में ऊपर लाना है। कोई गलती नहीं करनी है बैक के लिए क्योंकि इससे इंजरी भी हो सकती है। आपको लाइट वेट लेना, कोई हैवी वेट नहीं लेना है, ठीक है। और साथ में आपको इसके भी बारह से पंद्रह रेपिटेशन लगाने रेगुलर। ये गाइस हमारी जो लास्ट एक्सरसाइज है वो हमारी लेग्स की है। लेग्स को आपको पक्का ट्रेन करना होगा हर हफ्ते, क्योंकि बहुत लोग क्या है अपनी लेग्स एक्सरसाइज छोड़ देते हैं। तो आपको ये गलती नहीं करनी है जिससे उनकी लोअर जो बॉडी है बहुत बेकार लगती है। आपको अपनी लेग की भी एक्सरसाइज रेगुलर करनी है। अगर आपके जिम में भी ये मशीन है तो गाइस ये आप कर सकते हो। इसमें भी आप लाइट वेट लेके बारह से पंद्रह रेपिटेशन रखने, इससे ज़्यादा नहीं। जितना भी मैंने आप गाइस आपको एक्सरसाइज बताई है, ये First Day At Gym है फॉर बिगिनर। लाइट वेट रखिए, बारह से पंद्रह रेपिटेशन रखिए।